अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी का इस नई वीडियो में। जैसे आप सभी को पता है कि JKBOPEE BSc nursing paramedical और टेक्नोलॉजी कोर्सेज की जो ऑनलाइन काउंसलिंग है वो यहाँ पे चल रही है और आज उसकी लास्ट डेट है। तो मैं यहाँ पे डेट ख़त्म होने से पहले आप सारे कैंडिडेट्स ने जिस जिसने अपनी चॉइसेस को फिलअप किया है उनको यहाँ पे क्या देखना है ताकि उनको आगे चल के कोई दिक्कत नहीं आ जाएगी, वो मैं यहाँ पे आपको डिटेल में समझाऊंगा। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझे टेलीग्राम पर मैसेज और कॉल कर रहे थे कि हमारा अभी भी इनवैलिड आ रहा है, यानी कि अभी भी उनका जो है वो रजिस्ट्रेशन हो नहीं रहा है। लेकिन जब मैंने उनका चेक किया तो उनमें से सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके पॉइंट जो है वो थर्टी के बिलो हैं। ठीक, तो यहाँ पे मैं एक बात आपको क्लियर करना चाहता हूँ, फर्स्ट राउंड में सिर्फ और सिर्फ उन कैंडिडेट्स की चॉइस फिलिंग होगी जिनके पॉइंटर्स थर्टी या थर्टी के प्लस हैं। जिनको थर्टी के बिलो पॉइंटर्स हैं उनको वहाँ पे डिटेल्स इनवैलिड आएगा और वो आप बोपी में कॉल कर लो या कहीं पे कॉल कर लो, वो आपको वहाँ से ठीक नहीं होगा। तो इसलिए इस बात को क्लियर कर लो, जिसके थर्टी या थर्टी के बिलो पॉइंटर्स हैं उसका वहाँ पे इनवैलिड दिखाएगा, वो एलिजिबल नहीं है फर्स्ट राउंड के लिए। जिसके थर्टी या थर्टी के अबो पॉइंटर्स हैं वो यहाँ पे अपना फॉर्म भरवा सकता है, भर सकता है। अगर कभी अभी भी आपका इनवैलिड आ रहा है तो पिछले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने जो बोपी के ऑफिशियल्स का नंबर दिया है, आप उनको कंटेक्ट करके वो अपना ठीक करवा सकते हैं। तो देखिए, जिन कैंडिडेट्स ने आप अपनी चॉइसेस फिलअप की है, चाहे वो उन्होंने खुद की हैं, साइबर वाले से करवाई हैं या कहीं इधर उधर से करवा लिए, उनको क्या काम करना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने JKBOPEE की साइट पर जाना पड़ेगा, उधर से अपनी आईडी को लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन कैसे करना है, आपको एक आईडी मिली होगी one triple two zero three double one ऐसा करके कुछ आईडी होगी वो, और उसके साथ साथ आपको एक पासवर्ड वहाँ से मिला होगा। अगर आपको पता नहीं है तो जहाँ से आपने अपना फॉर्म भरवाया है तो आप उनको बता सकते हैं, एक बार हमें अपना आईडी और पासवर्ड बता दीजिए। आईडी तो आपका एप्लीकेशन नंबर जो है one triple two zero three one double zero ऐसा करके होता है कुछ, तो वो और पासवर्ड उसने कुछ रखा होगा तो वो आप जो है लगा लेंगे। मैं डायरेक्टली लिंक आपको साइट के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप जो ही साइन अप कर लोगे, साइन अप करते ही आपके पास साइट ओपन होगी और डायरेक्टली आपको इस तरीके का इंटरफेस नहीं होगा, आपको वहाँ पर कुछ पर्सनल डिटेल्स दिखेंगे जो मैंने यहाँ पे है आपको दिखाया नहीं है, क्योंकि स्टूडेंट्स की ईमेल वगैरह उसमें है और फ़ोन नंबर है, तो वो मैं शो नहीं कर पाया यहाँ पर। तो आपने क्या काम कर लेना है, इधर वाले ऑप्शन पर टेप करना, सब्जेक्ट्स वाले ऑप्शन पे यहाँ पे जो ऑप्शन है होगा इस वाले पे टेप करना। टेप करते ही आपके पास दिखाएगा choices are already locked, तो वो हट जाएगा और ऐसा आपको इंटरफेस वहाँ पे आ जाएगा। तो आपने क्या यहाँ पे देखना है, जिस कैंडिडेट का इस तरीके का इंटरफेस आ, आ रहा है यहाँ पे, जैसा आपको स्क्रीन पे मैंने जो है सर्कल करके दिखा दिया, print application form, sorry print receipt और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, जिस कैंडिडेट का ऐसा जो है इंटरफेस यहाँ पे आ रहा है, ये वाला interface print application form, sorry print receipt और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, जिस कैंडिडेट का ऐसा आ रहा है तो उसकी चॉइसेस जो है वो डन हो गई है, उसको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने इधर उधर से कहीं से अपनी चॉइस फिलिंग करवाई है या खुद करवा दी है चॉइस फिलिंग। तो आपको पता ही है कि पहले दिनों में जो है वो कार्ड का एरर आ रहा था और अभी भी जो जेके बैंक का कार्ड है उसकी पेमेंट आपको नहीं हो रही है, तो स्टूडेंट्स को पता नहीं होता कि मेरी पेमेंट हुई है या नहीं हुई है। उन्होंने कार्ड नंबर डाला, ओटीपी डाला तो फिर वो रिजेक्ट हुई होती है, लेकिन उनको पता नहीं होता है कि मेरी पेमेंट अभी पेंडिंग है। तो इसलिए जिनकी अभी पेमेंट नहीं हुई होगी तो उनको यहाँ पे जो है पे ऑनलाइन दिखा रहा होगा, तो वो अपनी पेमेंट को जो है वो जल्दी से जल्दी फिलअप कर दो। आज रात बारह बजे लिंक क्लोज हो जाएगी, उसके बाद जिसकी पेमेंट रह गई उसको जो है वो फिर अलॉटमेंट लिस्ट में नाम नहीं होगा, वो एलिजिबल ही माना नहीं जाएगा कि इसने जो है वो चॉइस फिलिंग की है या नहीं की है। तो वो आप अपनी फ़ी को जो है वो पे कर दो। लेकिन जिसका इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म और प्रिंट रिसिप्ट का, उसका सारा प्रोसेस डन है, उसको कुछ भी नहीं करना अभी। लिंक जो ही क्लोज हो जाएगी बारह बजे, फिर आपको वेट करना है, एक दो दिन में आपकी अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी। लेकिन जिन जिन कैंडिडेट्स ने अपनी चॉइसेस को फिलअप कर दिया है वो ज़रूर और ज़रूर एक बार अपनी आईडी को लॉगिन करके देख लेना, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको वहाँ पर कार्ड का इशू आया है, उनको पता नहीं है कि मेरी पेमेंट हुई है या नहीं हुई है, उनको लग रहा है कि मेरी पेमेंट हो गई है लेकिन वो हुई नहीं होती है, वो आपके अकाउंट में जो है वापस आई होती है पेमेंट, वो आप पे हुई नहीं होती है। तो इसलिए आप एक बार चेक कर लो, जिसका ऐसा इंटरफेस आ रहा है तो उसका डन है, जिसका पे ऑनलाइन यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे एक आ रहा होगा आपको पे ऑनलाइन और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, जिसका पे ऑनलाइन और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है उसका अभी एप्लीकेशन एम्प्टी है, वो अपनी फ़ी को जो है वो पे कर लो वन थाउजेंड फ़ी। लेकिन जिसका इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है उसका डन है सब कुछ। तो चलिए वीडियो को यहीं पर खत्म कर लेते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो था सारे कैंडिडेट्स के लिए जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया।